हमारे यहाँ सरकारी प्रयासों से बहुत सारे वर्ग बनाने की कोशिश होती रही है। हालांकि यह कोशिश अंततः नाकाम ही रहती है, क्योंकि सभी वर्ग एक जाति में परिवर्तित हो जाते हैं, क्योंकि संविधान में जो उल्लेख है, जो उसकी मान्यताएं हैं, उसके अनुसार इसे वर्ग ही माना जाना चाहिए। पर हमारी संसद ने EWS नामक एक नई जाति का सृजन किया, वह 103वें संविधान संशोधन के तहत, जिसका विधिक और संवैधानिक प्रमाणीकरण हमारे उच्चतम न्यायालय ने कर दिया है। अब भारत में कोई ऐसी जाति या धार्मिक समूह नहीं है जो यह कह सके कि वह आरक्षण की व्यवस्था से बाहर है। मतलब भारत की 90% से ऊपर की जनसंख्या आरक्षण के दायरे में आ गई हो। बधाई हो।